हेलो एवरीवन, मैं हूं शैली, welcome करती हूं Raahi Kitchen में। आज मैं बनाने जा रही हूं बिना छिलके वाली aloo parwal ki sabji, सुपर टेस्टी, बहुत ही इजी तरीके से, और वो भी कुकर में। आप लोगों को पता ही है कि कुकर में बहुत जल्दी बनकर सब्जी तैयार होती है। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इससे पहले मैंने छिलके वाले पलवल की सब्जी की वीडियो अपलोड की थी, जिसमें आप लोगों का बहुत सारा प्यार मिला। उसके लिए मैं आप सभी का दिल से शुक्रिया अदा कर रही हूँ। वो मेरी फर्स्ट वीडियो थी जो सारे वीडियो में सबसे आगे तक गई थी और मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई थी। फिर देर किस बात की, चले शुरू करते हैं। अब बताना शुरू करती हूँ। मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पलवल ले ली हूँ और इसे इस तरीके से मैं छील रही हूँ। इसके छिलके पूरे हटा देने हैं। छिलने या चाकू की मदद से इसके पूरे छिलके को छील लें, ये ईज़िली हट जाएंगे। ये सब्जियाँ हम लोगों के यहाँ मार्केट में ईज़िली मिल जाते हैं। इसकी सब्जियाँ बहुत ही टेस्टी बनती है। इस सब्जी को हम लोग पलवल के नाम से जानते हैं। हर जगह के अलग-अलग भाषाएं होती हैं, तो आप लोग क्या बोलते हैं इसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और कहाँ से देख रहे हैं वो भी बता दें ताकि मुझे पता चल सके कि मेरे फ्रेंड्स कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं। ये सब्जियाँ तो हमेशा मिलती हैं, लेकिन गर्मियों के सीज़न में थोड़ा ज़्यादा ही मिलती हैं। इस सब्जियों को बनाने के लिए हमें कोई एक्स्ट्रा मसालों की ज़रूरत नहीं होगी। जो रोज़ाना सब्जियां बनती हैं और उसमें डालते हैं, जो हमेशा घर में अवेलेबल रहते हैं, बस उन्हीं मसालों सब में से ये सब्ज़ी बनकर बहुत ही टेस्टी तैयार होगी। एक बार आप ज़रूर मेरी तरह से ट्राई करके देखें। मैंने यहाँ पे सारी सब्जियों के छिलके हटा दिए हैं और इस तरीके से आगे और पीछे के पोर्शन को हटा दें और हटाकर सब्जियों को वॉश कर लें अच्छी तरह। देखिए यहाँ पे मैंने सारी सब्ज़ी को अच्छी तरह वॉश कर ली हूँ और दो मीडियम साइज़ के आलू ली हूँ जिसे छील करके उसे भी वॉश कर ली हूँ और इसमें डाल दी हूँ। आलूओं को मैं इस तरीके के क्यूब में काट रही हूँ। आपको जिस तरीके का काटना पसंद हो उस तरीके का काट लें। देखिए मैं इस तरीके के क्यूब में काटी हूँ। ये पलवल थोड़ा छोटे हैं, इसीलिए मैं बीच से कट लगाकर दो हिस्सों में काट रही हूँ। अगर आपके पलवल थोड़ा बड़े हैं तो उसे तीन हिस्सों में काट दें। ये सब्ज़ी ईज़िली गल जाते हैं, लेकिन इसे इसलिए मैं टुकड़ों में काट दी हूँ कि ताकि मसाला अच्छी तरह एब्जॉर्ब कर ले। अब इसे रखती हूँ दूसरी तरफ और आगे का प्रोसेस करती हूँ। मैंने यहाँ पे एक बड़ी साइज़ की प्याज ली है जिसे छिलके हटा करके इसे अच्छी तरह वॉश कर ली हूँ और इसे रफली मैं चॉप कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसे ग्राइंड करना है। अब लें एक ग्राइंडर जार और इसमें ये कटे हुए प्याज को डाल दें। अगर आपके पास लहसुन अदरक का पेस्ट नहीं है तो इसी स्टेप पे लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर थोड़ा पानी डालकर इसे ग्राइंड कर लें।
और अगर है तो बस सिर्फ प्याज ग्राइंड करें। मेरे पास लहसुन अदरक का पेस्ट है, इसीलिए मैं यहाँ पे सिर्फ प्याज ग्राइंड की हूँ। देखें इस तरीके का बारीक ग्राइंड करें। और मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ले ली हूँ। अब उसे रखती हूँ दूसरी तरफ और एक मीडियम साइज़ के टमाटर मैं ले ली हूँ। उसे इस तरीके से बड़े क्यूब में मैं काट ली हूँ। आपको जिस तरीके का शेप पसंद है उस तरीके का टमाटर काट लें। इसे रखती हूँ दूसरी तरफ और ड्राई मसाला वो ले लेती हूँ। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर ली हूँ और हाफ टेबल स्पून लाल मिर्ची पाउडर ली हूँ। ये मेरी नॉर्मल लाल मिर्ची पाउडर है। हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर ली हूँ और हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर ली हूँ और हाफ टेबल स्पून Zeera Powder ली हूँ। क्वार्टर टी स्पून से हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर ली हूँ और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लें। मैं यहाँ पे हाफ टेबल स्पून नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब यहाँ पे मैंने सूखे मसाले ले लिए हैं। आप चाहें तो इसमें थोड़ा पानी डालकर इसे फूलने के लिए भी रख सकती हैं। मैं इसमें पानी नहीं डाल रही हूँ, मैं इसे ड्राई ही यूज़ करूँगी। तो फिर चलें आगे का प्रोसेस करते हैं। चूल्हे का फ्लेम ऑन करें और कुकर डाल दें और जैसे ही कुकर गर्म हो जाए उसमें ऑयल डाल दें। थ्री टेबल स्पून के करीब मैं ऑयल डाली हूँ। मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकती हैं जो आप यूज़ करती हो। और अब ये कुछ साबुत मसाले हैं, देख सकते हैं। ये थोड़ा सा कलौंजी ले लें और थोड़ा सा अजवाइन ले लें, थोड़ी सी मेथी ले लें और थोड़ा ज़ीरा ले लें और थोड़ा सौंफ ले लें। ये सारी चीज़ को जब तेल गरम हो जाए तो उसमें डाल दें और इसे थोड़ा सौटे होने दें। चूल्हे का फ्लेम इस वक्त मीडियम ही रखें। मैं इसमें ये साबुत मसाले डालती हूँ, इसमें इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आप इसे हरगिज़ स्किप ना करें और एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करके देखें, बहुत ही मज़े की बनेगी और आप बार-बार बनाएंगे। अब ये मसाला जब ब्राउन हो जाए, इसी स्टेप पे प्याज और लहसुन वो डाल करके और ऊपर से कवर डाल दें ताकि तेल के छींटे ऊपर भी ना पड़े और खुशबू भी इसमें ही रह जाए। और उसके बाद कवर हटा करके इसे मिक्स करें थोड़ा और इसी स्टेप पे वो ड्राई मसाला वो डाल दें। इसे डाल करके फिर अच्छी तरह फ्राई करें। एक दो मिनट के लिए इसे ऐसे फ्राई करना है। मैं यहाँ पे दो हरी मिर्ची ली हूँ जिसे बीच से कट लगा ली हूँ। आप चाहें तो इसे डालें वरना स्किप कर दें। इस मसाले को दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छा से फ्राई करें। ये जितना ही अच्छा फ्राई रहेगा उतना ही अच्छा टेस्ट सब्ज़ी से आएगा।
मसालों को फ्राई करते हुए मुझे तकरीबन दो तीन मिनट हो चुके हैं। देखिए ऑयल एकदम बिल्कुल सेपरेट हो गया। इसी स्टेप पे कटे हुए टमाटर उसे डाल दें और डाल करके इसे चलाते हुए फ्राई करें। अब कुछ सेकेंड्स के बाद ये कटे हुए आलू डाल दें और इसे भी उसी में चलाते हुए फ्राई करें। मैंने ना आलू ना पलवल किसी चीज़ को फ्राई नहीं किया है, बिना फ्राई के मैं बनाना बता रही हूँ। मैं इस तरीके से बनाना बता रही हूँ, जिसे नहीं भी आता हो वो आसानी से बना लेंगे। और टाइम भी इस तरीके से बनाने में कम लगता है, वैसे फ्राई करने में थोड़ा वक्त निकल जाता है। आलू जब थोड़ा फ्राई हो जाए तो उसके बाद ये कटे हुए पलवल डाल दें, क्योंकि आलू थोड़ा सख्त होते हैं और ये पलवल बहुत ही नरम होते हैं, तो इसीलिए पहले आलू को एक दो मिनट तक अच्छी तरह फ्राई कर लें, फिर पलवल डालें और मसालों में पलवल को मिक्स करते हुए चला दें। और चलाने के बाद एक दो मिनट तक उसको मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह फ्राई करें, क्योंकि ये कच्चा रहेगा और मैंने पलवल को भी फ्राई नहीं किया है, तो ये मसालों में एक दो मिनट तक फ्राई जब हो जाएंगे तो इसके कच्चापन निकल जाएंगे। देखिए अब ये सब्जियां फ्राई होकर के थोड़ा कम हो गई है। अब इसी स्टेप पे पानी डाल दें और पानी इतना डालें कि सारी सब्जियां पानी में डूब जाए। ये सब्जियां जितना ही गला रहेगा उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा और अंदर तक पूरा मसाला अच्छी तरह एब्जॉर्ब कर लेगा। पानी डाल करके इसे चला दें और चला करके कुकर का कवर बंद कर दें। तीन सीटी आने तक इंतज़ार करें और गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई कर दें और मीडियम टू हाई फ्लेम पे तीन सीटी आने दें। जैसे ही तीन सीटी आ जाए चूल्हे का फ्लेम ऑफ कर दें और कुकर को अच्छी तरह ठंडा होने दें। देखिए यहाँ पे तीन सीटी के बाद चूल्हे का फ्लेम ऑफ कर दिया था और कुकर को अच्छी तरह ठंडा होने दिया। अब देखें ये सब्ज़ी बिल्कुल तैयार हो गई है। मैं इसे चलाकर दिखा रही हूँ। अब देर किस बात की, चले सर्व करते हैं। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर दें और लाइक भी करें। आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलती है। सर्व करते वक्त थोड़ा धनिया पत्ती से गार्निश कर दें और खाने में तो मज़े का है ही, थोड़ा देखने में भी खूबसूरत लग जाएगा। इस तरीके से एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें, आप भी बनाएं, सबको खिलाएं। अपना ख्याल रखें। Bye bye.